आज की ये खौफ़नाक कहानी दोस्तों ये कहानी है लोगडाउन की तो लोगडाउन में ज्यादतर लोग अपना टाइम पास करने के लिए बहुत सारी चीजें करते थे और लोगडाउन ने ही कई सारे लोगों को कमाना सिखा दिया तो दोस्तों आज की जो ये कहानी में आपको बताने जा रही हूँ ये दरसल तब की बात है कि जब लोगडाउन थोड़ा थोड़ा कम होने लगा था वस्वक्त मैं अपने गाउं गई हुई थी जो कि कानपूर में है तो कानपूर में जब मैं अपने गाउं में गई तो वहा लगे तभी मैंने अपनी फ्रेंड्स को रहा कि जा चलो कुछ होरर स्टोरी सुनाते हैं एक दूसरे को तो हम लोग ऐसे ही बाते करने लगे तभी मेरी एक कजन आती है तो वो कहती अरे ये सब भूत प्रेत कुछ नहीं होते हैं सिर्फ मन का वहम होता है और ये सारी फिजूल बाते होती हैं और इतना कहकर वो हसने लगी तभी बगल में बैठी मेरी एक कजन जिसका नाम जन्नत था तो उसने बोला लगता है इनको आफिया दीदी का मैटर नहीं पता है तो हम लोग इने कहा कि आफिया का क्या आफिया का क्या तो उसने कहा अरे आप लोग को नहीं पता कि जो आफिया पी थी उनके साथ क्या पता तो अब मुझे भी नहीं पता था तो मैंने कहां यार बताओ हम लोग इसलिए तो बैठे हुआ हैं अब हम लोग सभी एक्साइट हैं कर इदम ध्यान से वो सारी बाते सुनने लगे तो जन्नत ने बताया कि जो आफिया है वो मतलब कि उसकी बुवा की सबसे छोटी बेट जादतर यानि कि सभी लोगों को नहीं बोल रहा जो जादतर लोग होते हैं उनको अपने खोपसूरती पर बहुत घमंड होता है ठीक वैसे ही आफिया को भी था तो क्या हुआ कि गाउं में जितने भी लोग थे सब की नजर आफिया पर ही होती और जो कहीं पर भी जाये कभ बहुत बेकार लगती थी तो उन्होंने कहा कि यार ये गाउं में रहेगी तो कुछ उचनीच बात हो गई तो इज़त तो मेरी ही उचलेगी तो उन्होंने क्या कि आफिया को दिल्ली भीज दिया उसके मामू के हाँ पढ़ाई करने के लिए आफिया वहीं पर ही रहकर पढ अकाल हो चुका है जब ये बात सुनी तो मामी मामू और आफिया तुरंथ कानपू पर के लेकिन उनके पहुँचते पहुचते क्या हुआ कि उसकी दादी को कबरेस्तान में दफना दिया ग्याँ जो कि ये बात आफिया को बहुत जादा बुरी लगी क्योंकि आफिया ko अपनी दादी को नहीं देखा तो उसने अपनी मतलब की जो उसकी बड़ी यानि कि उसकी जो सिस्टर ति आफ्या की तो उसने कहा कि अल्भी मुझे एक बार दादी के कबर पर पर जा कर फातिया करना है फातिया मेंस की प्रेयर करनी है लेकिन उसकी अप नेए अरे नई लड़कियों को वहां नहीं जाना चाहिए इतना कहकर उसकी अपी चली गई फिर आफिया ने क्या किया कि और दो तिन कवे इसके साथ मतलब अपना ये सारी चीज़े बोला कि यार मुझे दादी के कवर पे जाना है लेकिन सब ही ने माना कर दिया इसी तरह उसने घर करिवार में सब से कहा लेकिन सबने माना कर दिया वो उदास होकर अपने घर के जहार बैठ गई तबी किस्मत से उसकी एक दोस्त जिसका नाम सिफा था वो आई तो अब आफिया ने सिफा से कहा कि यार फिलीज मुझे मेरी दादी के कबर पर जाना है मुझे उन से मिलना है उनके लिए प्रेयर करनी है तो उसने का नई यार घर में किसी को पता चलेगा न तो हम दोनों को मार पड़ेगी तो उसने का हो गई यही दोस्ती है यार मतलब कि अब दोस्ती की खातिर तो इतना नहीं कर सकती यानि कि आफिया जो थी वो सिफा को अब ब्लैक मेल करने लगी थी इमोसनली तो उसने कहा कि यार चल ठीक है अब तो इतना बोल रही है तो चल लेकिन हाँ प्लीज यार जल्दी लोट कर आ जाएंगे नहीं तो अगर घर में पता चला ना यार तो अम्मी अभू बहुत मारेंगे आफिया यह सुनकर खुस हो गई और बोली अरे अरे तु चिंता मत कर साथ में चलते हैं और जल्दी लोट आएंगे उसके बाद जब आफिया और यह सिफा जब दोनों कबरेस्तान गए तो देखा कि यार वहां का महाल मतलब इतना जाद अच्छा था मतलब कि इतने कबरेस्तान में बहुत सारे अनार के पेड़ लगे हुए थे और अनार भी दिखने में दम लाल लाल एकदम अच्छे दिख रहे थे वह गई और कबरेस्तान के अंदर आफिया गई और सिफा भी गई थी लेकिन वो थोड़ा दूर खड़ी थी कुछ देर के बाद क्या हुआ कि दोनों घर लोटाएं उसके बाद क्या हुआ कि आफिया घर आकर वो अपना चुप-चाप सो गई दूसरे दिन जब वो उठी तो उसे पता चला कि सिफा की तबियत बहुत कि ज्यादा खराब है यह सुनकर आफिया को भी बड़ा मतलब डर लगा कि आचानक सिफा को क्या हो गया उसे तुरंत हॉस्पिटल ले जाए गया और मतलब बताया गया कि वह पता नहीं क्या इधर उदर की बाते कर रही है और साम होते होते क्या हुआ कि आफिया की भी तब फिर से वही एक सिकायत ये थी कि उसका सरदर्द मतलब की बहुत ज्यादा होने लगा था बहुत सारी दवाईया कराने के बाद भी उसे कोई फरक नहीं पड़ रहा था यानि कि उसका सरदर्द जो की दवाईयों से जाही नहीं रहा था फिर उसके बाद क्या हुआ कि घरव काने के लिए केवल बस मिठाई या कोई नानी को डीरी दिर्शलखρ होने लगा एक दिन mmm कि उसकी नानी ने कमरे के बाहर से सुना कि रात के वक्त वो किसी से प्यार महबत की बाते कर रही है उसकी दादी समझगी कि जरूर ये कोई उपड़ी चक्कर है क्योंकि उस वक्त तो आफिया के पास फोन भी नहीं तक कि हाँ वो फोन से किसी से बात कर रही हो दूसरे दिन उसकी नानी ने क्या किया एक मौलवी को गुलाया मौलवी जैसे ही आए तो आफिया एकदम आखे घूर घूर कर मतलब उसको देखने लगी मौलवी को अब मौलवी ने कुछ अपना पढ़ा उसके पर फूका तो वो तुरंत आख एकदम सांथ होके बैठ गई फिर उसके बाद मौलवी ने उसके नानी मामी और उसके मामो को बताया कि आफिया के उपर एक जि अनार खाया है यानि कि उसने जिन जिस पेड़ पर जिन वास करता था उसने वहां का अनार तोड़कर खाया है जिसकी वज़ा से वो जिन इसके उपर आसिक नहीं हुआ है बलके गुस्सा हो गया है और उस मौलवी ने ये भी बताया कि इसकी एक सहली है जिसने उसी पेड़ वो जिन इनको परिसान कर रहे है क्योंकि जो जिन होता है वो अनार के पेड़ पर वास करता है तो अब उसके घर वाले एक दम परिसान उन्होंने कहा मौल्वी कुछ तो करिये हमारी बच्चीयों को बचाइए तो मौल्वी नहीं कहा कि देखिये मैं इन्हें रोक तो नहीं सकता यानि किसे काट तो नहीं सकता बढ़ हाँ कुछ समय के लिए मैं इसको बचा के रख सकता हूँ इसका इलाज आपको मैं जो मेरे से बड़े मौलवी हैं आपको उनसे करवाना होगा तो उन्हें ने का कि अच्छा ठीक है उसके बाद क्या हुआ कि आफ यह मतलब इसी तरह हरकते करती रही करती रही और धीरे धीरे वो मतलब जैसे पागल सी हो गई और एक दिन क्या हुआ कि वो छट पे गई और उसने वहीं से कोज को सुसाइड कर लिया अब मतलब कि सब घर परिवार एकदम तबाह हो चुका था किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा था और दूसरी साइड क्या हुआ कि जो सिफा थी वो भी पागल होती इसी तरह उसने भी सुसाइड कर लिया लेकिन उनके घरवालों को पता था कि आखिर जो इन लड़कियों के साथ हुआ है जो इन्होंने सुसाइड किया है आखिर क्यों किया है क्योंकि ये उपर ही चक्कर था और जो जिन इन लड़कियों पर पॉसेस हो चुके थे इसके बाद क्या हुआ कि उसके अम्मी अबू को ये नहीं पता चला है कि भाई चलो ठीक है आफिया के साथ जो ये हुआ तो हुआ लेकिन जो सिफा थी यार वो तो बाहर खड़ीते तो उसने कैसे उस पेड़ के मतलब की अनार उसको खाया और फिर मतलब एक अनार खाने की वज़ा से मतलब ये सारा चीज हुआ मतलब ये थोड़ा सा कन्फ्यूजिंग था बट जिन तो उन पर गुस्सा हुए थे भाई हो सकता है कि अगर जैसे माल लीजे कि आपके घर का आपके घर पे समान रखा हुआ है और आपसे बिना पूछे कोई चीज वो उठा के इस्तमाल गर ले तो जाहर सी वात है कि आपको तो भाई गुस्सा तो आए गही उसी तरीके जो जिन होते हैं वो भी अनार के पेड़ पर वास करते हैं और भी कई सारे पेड़ होते हैं बट अनार के पेड़ पर ज़्यादा होते हैं दिन क्या हुआ कि अगर उनकी चीज बिना पूछे अगर कोई भी लेगा तो गुस्सा तो करेंगे ही तो साइध यही वज़ा था कि जो आफिया और सिफा की मौत हो गई लेकिन हाँ जो आफिया जो जन्नक थी उसने बताया कि आफिया जो है वो अपनी मामी के ख्वाबों में हरो जाती है और वो रोती रहती है तो अब यह सारी चीज़े जब स्टोरीज हमने सुनी तो यार लगा कि हाँ यार सच में होते हैं जिन भूत प्रेथ तो गाइस यही थी वीडियो छोटी सी आई होप आपको यह वीडियो पसंद आई होगी और हां मैं फिर से यही बोलूंगा कि अगर आप अपना पर्सनल इक्सपीरियंस सेयर करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में इमेल आईडी दी हुई है आप वहाँ पर जरूर सेयर करें तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए गुट नाइट